जौनपुर जिले से विधायक Tufani Saroj जी और पूर्व सांसद भी रहे हैं, बात करते हैं उनसे। सर, आज Akhilesh yadav ने बैठक बुलाई है अंबेडकर वाहिनी की, दलित समाज के विधायकों को भी बुलाया है और तमाम नेताओं को बुलाया है, क्या कुछ एजेंडा है यहाँ पर?
नहीं, जो ये बैठक बुलाई गई, बैठक हमेशा होती रहती है, कोई नई बात नहीं है और बैठक के माध्यम से कोई न कोई नई बात निकल करके निकलती है। और ये बैठक बुलाने का मकसद है कि हमारे यहाँ हर जाति धर्म सबको बराबरी का मान सम्मान है और Samajwadi party के नेता हमेशा दलितों के उत्थान के विकास के लिए जो है कार्य करते आए हैं और करते रहेंगे।
Samajwadi party के ऊपर बड़े आरोप लगते हैं कि दलितों का जो है उन्होंने सम्मान नहीं किया है। पार्टी के विपक्ष के जितने भी नेता हैं आपकी पार्टी के, चाहे बसपा हो या फिर भाजपा हो, वो इस तरह के आरोप लगाती रहती है आप लोगों पे कि इनका दलित प्रेम सिर्फ दिखावा है। क्या महज ये सच में दिखावा है महज?
नहीं नहीं, वो बहुत गलत है जो कहते हैं ना, उनके अपनी दिमाग की उपज है। दलित दिखावा है, उनसे पूछा जाए कि ये पंचायत एक्ट किसने लागू किया था और UTTAR PRADEsh में सबसे पहले माननीय मुलायम सिंह यादव ने पंचायत एक्ट लागू करके ये पिछड़ी जात के और अनुसूचित जात के लोगों को ब्लॉक प्रमुख ब्लॉक प्रमुख जैसे सम्मानित पदों पर बैठाने का काम किसने किया? Samajwadi party के नेता स्वर्गीय माननीय मुलायम सिंह यादव ने किया जो है। नमस्कार नमस्कार सर। और हाँ हाँ ठीक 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 ठीक,
एक एक सवाल और था, तो क्या ये माना जाए कि आज का जो सम्मेलन हो रहा है, आज की जो बैठक हो रही है, 2024 की तैयारी मानी जाए?
बिल्कुल बिल्कुल। अब तो अब 2024 की तैयारी में कितना समय ही बचा है। अब तो हर बैठक जो भी होगी वो 2024 की तैयारी के हिसाब से होगी, उसी तैयारी से होगी जो है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Tufani Saroj जी का कहना है कि दलितों का सम्मान Samajwadi party में पूरी तरह से है और आने वाले समय में हम लोग 24 के चुनाव के लिए तैयार हैं। कैमरामैन श्रवण कुमार वर्मा के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।